आज मैं आपके सामने हिस्ट्री ऑफ इंडिया प्ले लिस्ट के अंतरगत एक निया लेकर लेकर आया हुँ आपके बीपीएसी और उपीएसी एक्जामिनेशन के पॉइंट अभी उसे हम लगातार हिस्ट्री में गवर्णर जेनरल के ऊपर डिसकस कर रहे हैं कि गवर्णर जे एसा कारणामा हुआ था जो हमें याद भी रखना है और जिसके ऊपर कुश्चन भी पूछी जाते हैं तो आज एक नए लेसन के साथ में हम आते हैं पिछली लेसन में हम लोग ने देखा था लॉड हाडिंग तक पढ़ लोगों ने देखा था जेम्स फोर्ड तक देख लि उसके अधार पे गबरनर जेनरल का पोस्ट जो है उसको की री-क्रिस्चेंड रीनेम कर दिहा गया और अब वह वाईस-रोई के नाम से जाने लगा था थाकर्रेक्ट तो अथा सो निठामन के बाद से जितने भी थे सब लोग वाईस रॉइक के नाम देख जाने लगे ऑफी कीज से लेके 26 तक कॉमनिस पार्टी का आप लोगों ने नाम सुनाओगा कॉमनिस पार्ट अफ इंडिया कॉमनिस पार्टी का जो इस्टेबलिशमेंट हुआ था 1921 में एमन रॉआई के दौरा कई बार पीटी में पूछा गया है इसलिए इस बात का ध्यान रखेगा और उस जो गवर्णर जेनरल या वाइसरोई था वो लॉड रीडिंग था लॉड रीडिंग के समय में आपने देख्या होगा नॉन कोपरेशन मुवमेंट का जो एंडिंग हुआ था वो भी लॉड रीडिंग के समय में हुआ था चौरी-चौरा इंसिडेंट जो जो गोरकपूर म के बाद जो उस वक्त आंदोलन में क्लामेक्स था चढ़ाओ था अचानक स्टॉप होने के कारण काफी नेताओं में काफी लोगों में क्या था मतभेद पैदा हो गया जो गया सेशन आप लोगों को पता होगा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस का गया सेशन 1922 में हुआ जहां प मुतिलाल नहरू और सीयारदास के द्वारा स्वराज पार्टी के स्थापना 1923 में कर लिया गया इंडियन नेशनल कॉंग्रेस का गया सेशन 1922 में हुआ था उस वक्त भी लॉड रीडिंग ही था गवर्नर जनरल या वाइसरोई का सकते हैं अब आता है लॉड इर्विन की में बात करते हैं अकसर मेरा जो टेलिग्राम चैनल है या मेरा वाटसब ग्रूफ है वी पीसी के लिए या सिविल सर्विशन के लिए उसमें इनके वारे में लॉड इर्विन से संबंदित कुछ घटनाओं को कुछ इंपोर्टन इवेंट को लोगों के द्वारा शेयर किया लॉड इर्विन के समय में सबसे इंपोर्टन पार्ट जो है वो 1928 में साइवन कमिशन का आना जिसका उत्रोप्रांत आप लोगों ने देखा होगा क्या हुआ था सिविल डिस ओबीडियन्स मुव्मेंट सब इने अवग्या आंदोलन शुरुआत हुई फिर कॉंग्रेस का लाहुर में 1929 में वो भी लॉड इर्विन के समय में हुआ था 1929 का कॉंग्रेस का सेशन यूठ सेशन के तर पे जाना जाता है क्योंकि जबालल नेरू को इस कॉंग्रेस सेशन में ध्यक्ष बनाया गया पहली बार ठीक है और उसके बाद इसी समय में डिसाइड किया गया थ स्टेटिमेंट भी बहुत लोगों को याद है इसके रिगाड़ी ठीक है उसके बाद सिविल डिसरबरियंस हो गया फिर फर्स्ट राउंड टेबल कॉंफरेंस 1930 पहला राउंड टेबल कॉंफरेंस जो हुआ था लॉड इर्बिन के समय में और पहले राउंड टेबल कॉंफरे में पाटिसिपेड करने के लिए प्रवोक करो या पटाओ जो भी है राइट सो बिकॉज अब डाट गांधी इर्बिन एग्रिमेंट जो है काफी एफर्ट लेने के बाद दोनों तरब से गांधी इर्बिन पक्ट साइन हुआ और वो था पांच मार्च 1931 याद किजिएगा पांच तारीक जो है वो कब कौन-कौन सा इन्सिडेंट हुआ था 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 जो कई बार कई तरह के इंसिडेंट वहां पे देखने को मिले हैं तो आज में अपने टेलिग्राम चैनल में भी यही पूछने वाला हूं कि पांच तारीक में थाराइसा शंतामन से के 1947 तक में कौन-कौन सा इंसिडेंट हुआ था चैनल का लिंक भी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आप लोग जॉइन करना चाहते हैं तो कर लिजेगा क्योंकि वहां पर न के बल आपको में मत्रील जो मिलता है आप लोगों के बीच में इंपोर्टन में शेयर करना हुआ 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 है हिंदी और इंग्लिस दोनों में आपको मिलता रहेगा मुर्धिन ट्वंटि कोशन से एवरी दे यूँविल गेट तु सॉल्व फ्रॉम एवरी सब्जेक्ट हिस्ट्री जोग्रफी कोई-कोई सेक्षन में उठा के उसके ऊपर दस कोशन पुटब कर देता हूं ताकि उस सेक्षन के बारे में रिवीजन हो सके हैं चलिए गांधी इ कॉंफरेंस में पाटिस्पेट करने के लिए तयार हुए जिसके लिए ग्यांधी जी और बहुत सारे नेता वहां पर पहुंचे भी ध्यान दखेगा उसके बाद लॉड विलिंटन का नाम सुने होंगे लॉड वेलिंटन 1931 से लेके थर्टी सिक्स थक था 1931 से लेके थर्टी सिक्स थक देखे मैं आपको एक तरीका बताता हूं हिस्ट्री को अगर आप कभर करना चाहते हैं तो आप क्या किजिए कि लॉड वेलिंटन या जैसे लॉड एर्विन हम लोगों ने पढ़ा उनके दर्मियान जो वेजर में इंसिडे लोग वह भी आपका रिकॉल हो जाएगा है ना चलिए लॉड वेलिंटन के समय में सकेंड एं थर्ट राउंटेबल कॉंफरेंस हुआ जो 1931 और 1932 दोनों था सकेंड राउंटेबल कॉंफरेंस में तो जैसा कि मैं आपको बताया ही कि पार्टिसिपेट किया नेशनल कॉंग गांधी जी 1931 के राउंटेबल कॉंफरेंस करने के बाद जब तक लंदन यहां पहुंचे तब तक 1932 हुआ और 1932 में कॉमिनल अवार्ड अनॉंस हो चुका था तो 16 ऑगस्ट 1932 को कॉमिनल अवार्ड अनॉंस किया गया जिसके आधार पे हमारे कॉम्यूटी हमारे सेक्शन म एक डिवीजन क्रियेट करने का प्रयास किया गया बेटिस गभर्मेंट के द्वार्ड और जो कि इसके बिरोध में गांधी जी और बहुत सारे निता जो बिरोध करना शुरू किये और इसी कारण से गांधी जी उसबग जेल में थे और क्या बोलते हैं इसको हां अम्वेद किया और फाइनली पूना पैक्ट पर अम्वेदकर जी और गांधी जी के दौरा साइन हुआ और वो पूना पैक्ट 24 सप्टमबर 1932 को साइन हुआ अब इसके अधार पे क्या हुआ कि महातमा गांधी के काफी क्या बोलते हैं पर्सुएशन के बाद पूना पैक्ट के अंतर हमारे सोसाइटी में या कह सकते हैं हमारे डिवीजन के गैप को बढ़ा देगा या गैप को हमेशा कंटिनू रखेगा लेकिन अगर वही चीज हम अपने ही आपस में मिलके बैट के सीट को इलोकेट करते हैं और कुछ सीट रिजर्ब करते हैं लोग के लिए तो यह पर्मान 334 में भारी बहुत बड़ा हेवी अर्थकियक आया था बिहाल में और आपको याद होगा कि मैं 1934 के अर्थक्वेक के बाद जब अंग्रेज ऑफिसर का वहां मौईना किया गया तब उस पेंटिंग को पेंटिंग पाया गया और अब्जर्वेशन के बाद उसे वह ले गया अपने साथ में और उहीं से सुरुवात हुआ मिथला पेंटिंग का बिहार के धर्ती से बाहर जा जिसका मेजर पार्ट जो हमारे इंडियन कॉंस्टिचूशन में आज भी एक्जिस्ट करता है तो कह सकते हैं कि यह एक ग्राउंड बना था हमारे इंडियन कॉंस्टिचूशन का फ्रेमी में 1935 का इसके बाद आपको पता ही हो कि टेंप्रोडी गवर्मेंट 1937 में भी गवर कि बहुत ही इजली आप याद कर पाते हैं जब भी मन में याद कर लीजे मन में बिठा लीजे कि जब भी कोई भी मुवमेंट पर रहे हैं तो हमें गवर्नर जेरल को एक वार अपने माइंड में रिकॉल करना है कोई भी मुवमेंट पर रहे हैं एक वार रिकॉल करना है सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट इस कमें कर रहा था कुई इंडिया मुवमेंट 1932 का 1942 का कुई इंडिया मुवमेंट यह ध्यान रखेगा चलिए उसके पहले फर्स जेनरल एलेक्शन जो हुआ था जो मैं आपको बोला था भी के 1935 एक्ट के बाद जेनरल एलेक्शन हुआ तो व इंडिया का गवर्णर या बाइसराई के तौर पर लोड लेने थे फिर अगस्ट प्रपोजल का नाम आप लोगों ने सुना होगा जो आठ अगस्ट 1940 को हुआ था इस अगस्ट प्रपोजल के दर्मियान आप देखेगा इसी समय में एक इंसिडेंट आ रहा था याद में फिर क्रिप्स मीशन 1942 क्रिप्स मीशन कभ हुआ था 1942 कि इसी क्रिप्स मीशन के फैल्योर के कारण या इसके कारण जो DISDRICH क्रिस फांक्शन और DISCONTAINMENT arise हुआ लोगों के दिमाग में नताओं के दिमाग में और वो finally they decided to launch a movement in the name of quit-India movement जिसमें do and die, do or die कि बात वी था करो या मरो वह सही मेरे चैनल का भी नाम है करो या मरो का नाम है करो या मरो के इंतरगत आप लग जाईए हमारे चैनल से जूरे रहे आपको यूपीसी एंसेबिल सर्विश्टेश की किसी एग्जामनेशन के अधार पर आपको मेटेरियल मिलेगा सो कुट इंडिया मुव्मेंट जो है फानली लॉंच हुआ और आने वाले तीन-चार साल में आप देखेगा 1947 में हमारा देश आजाद हो गया उसके बाद आते हैं लाड वेवल 1944 से 1947 तक सिमिला पाक्ट इसके दर्मियान हुआ था 1945 में उसके बाद कैबनेट मिशन के स्थापना हुआ था 1946 में इस कैबनेट मिशन के स्थापना का या कैबनेट मिशन का आना ये एक महत्पुर्ण हमारा महत्पुर्ण बन जाता हमारे इ आपको पता ही है कि every 10 million के उपर 10 lakhs के उपर sorry या 1 million बुलिए 1 million या 10 lakh 10 lakh के उपर एक सदस का चूना जाना ये हमारे Constituent Assembly का ground बना था और cabinet mission के अधार पर ही Constituent Assembly का निर्मान हुआ आप लोगों को पता है कि Constituent Assembly के उपर मैंने इंडिन पॉलिटी में लेशन ही बनाया है अगर आप देख रहे होंगे पॉलिटी वन पॉलिटी टू पॉलिटी तो आपको पता चल चुका होगा साथ में अभी योजना अपरिल 2020 में भी यह इस बात के चर्चा की गई थी जिसक से धंक से परजेंग भी किया गया चली लॉड मॉंट वेटन 1947 से 1948 तक इसी दर्मियान हमारा देश अजाद हुआ था 15 अगस्ट 1947 को इंडिपेंडेंस अफ इंडिया 14 अगस्ट 1947 को पाकिस्तान का निर्मान और आपको पता है मॉंट वेटन का 3 तीन जून योजना भी बोलता हैं थर्ड जून थर्ड जून प्लान जो था वह लॉड मॉंट बेटन के समय में ही हुआ था करेक्ट उसके बाद सी राजगपाली वाइसरा या कह सकते हैं गवर्नर जेनरल बने जो कि पहले और लास्ट इंडियन गवर्नर जेनरल के तौर पर निट हुए मत्तब पहला इं स्थेमाटिकली इन 4-5 वीडियो को आप लोगों ने देखा है और अगर नहीं देखा ता आप देखेगा जरूर यह हो सकता है कि आपको लगता होगा कि एक पॉइंट दो पॉइंट है बट इस दो पॉइंट को मैं इसलिए सिर्फ रखा हूँ बहुत सारा इंसिडेंट रह लगेगा तो पहले हमें किसी भी चीज के बारे में ओवर्वियू लेना चाहिए इसलिए मैंने गवर्णर जनरल के मेजर पॉइंट और सिग्निफिकेंट और इंपोर्टेंट पॉइंट को मैंने हाइलाइट कर दिया है ओके गाइस सो स्थे टून टू केम लानिंग चैनल ख्राइन पीजल के सब्सक्राइब कर लिजे लगार को भी प्रेस कर दिजए साथ मिल आइकन के सभस्री नोटिफिकेसन आता है उसको ओल नोौटिफिकेशन ऑन कर दिजिए या यूटुब का सेटिंग भी आप अपना नोटिफिकेशन आन कर दिजए ताकि हमारे वीडियो का information आप तक पहुंचता रहे नहीं तो बहुत लोगों का कहना है कि उनका वीडियो वीडियो का information नहीं मिल पाता है okay guys so thank you stay tuned to KM Learning Channel